Hello students आज का हमारा chapter है digital electronics digital electronics इसके अंतरगर बेसों हम देखेंगे digital electronics क्या होता है और इसमें हम पढ़ेंगे नंबर शिस्टम संख्य प्रनाली उसके बाद हम देखेंगे इसमें gates from logic gates कोन-कोन से होते हैं वीविन प्रकार के gates होते हैं वल और उसके बाद देखें, Combinational Circuits, जैसे Adder हो गया, Substructor हो गया, Multiplyer हो गया, तो सबसे पहले हम इसमें देखते हैं, Digital Electronics का Introduction, Digital Electronics आखिर होता क्या है, तो जैसे कि आप जानते हैं, वरतमान समय में, जो है, Electronics को Analog तथा Digital, दो साखाओं में विभक्त किया गया है, Analog Electronics का मुख्य आधार जो है, Analog Signal, जो की सतत सिग्नल, जैसे कि साइन वेव होता है, सतत सिग्नल, जो किसी के पैरामीटर का समय के साथ निरंतर परिवर्तन को दर्साता है, जबकि Digital Electronics जो है, पूर्णता, Digital Signal पर आधारीत होती है, Digital Signal Voltage के प्रिथक प्रिथक इस तरों, अलग-अलग इस तरों में होने वाले परिवर्तनों को दर्साता है, इसमें Voltage की रासियों को 0 और 1, है ना, 0 और 1 दो रासि, Digital Electronics में क्या होता है, 0 और 1 दो ही रासि के समय को प्रदर्सित किया जाता है, अता, संपूर्ण डिजिटल प्रणाली जो है, बाइनरी संख्या पद्धती पर अधारित होता है, जिसमें केवल दो अंख, 0 और 1, है ना, 0 और 1 का प्रणाली द्वारा किसी सिगनल एवं विवित प्रकार के डिजिटल परिपतों की सहता से, अधिक सुगमता पूर्वाक एवं तूटी रहित कार्य पूरा किया जा सकता है, सबसे पहले हम इसमें देखते हैं number system संख्या प्रणाली संख्या प्रणाली जो है बहुत ही जटिल होती है क्योंकि इसमें सुन्य के लिए कोई संख्या नहीं होता Binary, Octal, Decimal एबं Hexadecimal जो है मुख्यता उपयोग में की जाने वाली संख्या प्रणाली है संख्या प्रणाली में एक base या redix होता है उधारन के लिए जैसे कि decimal में base या redix आपका होता है 10 यहाँ पर table में आप देख रहे हैं चार प्रकार के number system यूज़ किये जाते हैं पहला होगे आपका binary दूसरा है octal तीसरा है decimal और चांथा है hexadecimal binary, octal, decimal और hexadecimal तो binary जो है इसका base दो होता है दो कहने के मतलब है इसमें दो digit हम use करते हैं और वो digit होता है आपका 0 और 1 सेम इसी परकार octal, octal में आप आपका base होता है 8 है ना इसमें 8 जो है digit यूज़ किया जाता है जो की होता है 0 से लेकि 7 तक है ना 0 से लेकि 7 तक, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 डिज़िट होता है और वो जो होता है 0 से लेकि 7 तक नेस्ट है आपका decimal, decimal वही संख्या है जो हम use करते हैं किसी भी गणना में है ना जो हमारे सबसे ज्यादा यूज़ किया जाता है decimal, simple हमारे गणना में और इसका base होता है 10 और इसमें संख्या यूज़ किया जाता है 0 से लेकि 9 तक, 0 से लेकि 9 तक लेने से यह हो जाता है 10 संख्या इसलिए इसका base है 10 नेस्ट है आपका hexadecimal और hexadecimal का base होता है 16 इसमें 0 से लेकि 9 तक आपका अंक होता है और उसके बाद होता है आपका a से लेकि f तक है ना जो 6 आपका digit है वो होता है a से लेकि f तक जो की alphabetic होता है जिरो से लेकि 9 तक आपका अंक होता है digit और a से लेकि f तक यह होता है आपका alphabetic तो इसमें basically digital electronics में हम use करते हैं binary numbers binary नबर तो इसको हम थोड़ा जादा ही detail में देखेंगे okay अगे हम देखते हैं संख्या प्रणालीके प्रकार है जैसे कि अभी देखें चार प्रकार के होते हैं उसको थोड़ा रिटेल में यहाँ पे देखेंगे सबसे पहला है आपका Decimal संख्या प्रणाली Decimal Number System Decimal संख्या प्रणाली में अंकों का जो आधार है वो होता है 10 Decimal संख्या प्रणाली में 10 अंक 0 से लेके 9 0 से लेके 9 تक प्रयोग किया जाते है समानिता जहां भी संख्याओं का प्रयोग हो, वहाँ decimal संख्या का ही उपयोग किया जाता है PCB संख्या प्रनाली में संख्या का सबसे दाया अंक, निवनितम सार्थक अंक, लिष्ट सिगनिवनितम बीट, लएजबी एवं बाया अंक, अधिकतम सार्थक अंक, जिसको कहते हैं, Most Significant बीट, MSB होता है decimal प्रणाली में यदि निवनितम सार्थक अंग LSB में अधिक्तम सार्थक अंग MSB की ओर जाते हैं तो उसकी अंग को कमान प्रते किस्थान पर 10 गुना पड़ जाता है इसलिए इसका बेज जो है 10 होता है और इसे हम कहते हैं decimal चंख्य प्रणाली जैसे कि आप देख रहें यहां पे decimal की बिंदू इधर वाला जो पूर्णांग है यह आपका पूर्णांग भाग है और यह वाला आपका भीन नहीं मतलब दसमलों के बात की संख्या ठीक दूसरा है आपका binary संख्या प्रणाली है ना binary संख्या प्रणाली क्या होता है समानीता computer जो है binary संख्या प्रणाली पर आधारित होता है computer और बोलने का मतलब है पूरा digital electronics हमारा based है binary संख्या प्रणाली पर है ना क्यूंकि computer को दिये जाने वाले निर्देश bits यानि कि 0 या तो 1 इन दो नंबरों के सम्मों में दिये जाते हैं 0 या 1 तो यहां पर जो है 0 का मतलब होता है off या फिर असत्य बोल सकते है यहां पर मतलब होता है on सत्य या तो उच्च जीरो का मतलब होता है off फाल्स या लो वन का मतलब होता है on true या तो हाई इस प्रकार दो अंक या बिट्स पर आधारित या प्रणाली binary प्रणाली या बेस तू प्रणाली का लाती है इस प्रणाली में वेक्त की गई संख्या binary स संख्याएं कर लाती है बाइनरी प्रणाली में किसी डेसिमल संख्या को जैसे की निमनिवत यहां पर दिखाया गया है ना इस टेबल में जैसे 0 का तो आपका 0 ही होगा 1 का हो जाएगा 001 2 का हो जाएगा 0010 3 का है 0011 4 का है 0100 5 का है 5 का है यहां पर 0101 6 का है 0110 7 का है 0 111 इस प्रकार और आगे भी देख सकते हैं नेट्स हम देखते हैं अ बीट्स है हमारा सबसे छोटा इकाई होता है यहना डिजिटल लेक्राणिस्म बीट्स जो है हमारा सबसे छोटा इकाई होता है जैसे कि एक बीट इस इक वल टू वन बीट हो गया और निबबल एक निबबल बराबर होता है आपका चार बीट मतलब इसमें चार डेटा हमारा संग्रहित किया जा सकता है जैसे कि 1001 या कुछ भी हो चार डेटा हम इसमें सेव करके रख सकते हैं या इस्टोर कर सकते हैं एक निबबल बराबर चार बीट एक निबबल बराबर चार बीट उसी प्रकार एक बाइट एक बाइट में आपका होता है एक बाइट में कितना बीट होता है तो एक बाइट में होता है आपका एट बीट इसके बाद आता है word एक word में होता है आपका 16 bit और नेस्ट है double word इसमें होता है आपका 32 bits double word आपका जो प्रोसेशर वगरा जो आता है ना मोबाइल का कितने bit का है और कंप्यूटर्स जो होता है माइक्रो माइक्रोफ कंटूरल जो होता है उसमें अलग-अलग bit में आते हैं कंप्यूटर्स के इस्टोरिज चमता तो उसमें रहता है किसी में 32 bits 62 bits इस प्रकार है ना तो वो यही होता है कर दो कर दो झाल को यही होता है